Pas de soleil, pas de soleil.
Good morning guys. तो आज मैं जा रही थी Thyroid टेस्ट कराने के लिए, अकेले ही जा रही थी। सुबह सुबह का टाइम था तो मैंने सोचा Thyroid का टेस्ट कराते हैं, क्योंकि Thyroid का टेस्ट हमेशा खाली पेट होता है। फिर भी मेरे को ऐसा लगता है ना एक बार जाके पूछ लेना चाहिए, तो मैं हमेशा पूछ लेती हूँ। वे टी एस एच करवाना
हो जाएगा।
खाली पेट होता है?
अ, कभी भी करा सकते हैं, इसके लिए कोई बाउंडेशन नहीं है। खाली पेट कराते तो और बेटर है।
अच्छा, क्या प्राइस है?
और प्राइस थ्री एट्टी चार्जेस हैं उसके।
ठीक है, अभी हो जाएगा।
मैं करवाता हूँ अभी हो सकता है। मैं।
कई लोगों को काफ़ी डर लगता है सुई लगवाने से या फिर Thyroid टेस्ट वगैरह, पर मेरा इतनी बार हो चुका है, इतनी बार हो चुका है ना कि अब मेरा डर बिल्कुल निकल चुका है। लेकिन हाँ, डिलीवरी प्रोसेस के लिए थोड़ा सा डर है कि क्या क्या सुई लगेगी, लेकिन इसमें तो बिल्कुल भी नहीं लगता, आराम से हो जाता है मेरा test. Guys welcome back to my channel. तो आज सुबह मैं उठी तो मेरे सर में बहुत सीवियर वाला पेन हो रहा था, पता नहीं क्यों बहुत भारी फील हो रहा था। आज तो मैं बल्कि रात में सोई भी थी। मैंने आपको ब, पिछले व्लॉग्स में बताया था कि मेरे को रात में बहुत कम नींद आती है, तो लेकिन आज रात में सो भी गई थी, फिर भी मेरे को पता नहीं क्यों ऐसा लगता रहा कि नींद तो आ रही है, लेकिन सुबह उठते ही पता नहीं क्यों सर में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। तो सुबह उठी हूँ, उसके बाद अजय को भेजा है, काम वाम ख़त्म किया है, सब खाना वाना बनाया है, नहा धो के चेंज वगैरह करके सो गई थी मैं। ये हाईनेक अंदर का उतार दिया था, अभी उठने के बाद वापस से पहन लिया मैंने, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। अभी थोड़ी सी ठंडक ठंड ज़्यादा हो रही है तो अभी इसके लिए बहुत ज़रूरी है कवर रहना, क्योंकि अजय बोलते हैं कि तुझे ठंड नहीं लगती लेकिन पेट को ठंड लगती है, इसलिए ढक के रखा कर। तो यहाँ पे अभी मेरे कपड़े वगैरह पड़े हैं, ये मैंने धो के रखे थे। मैंने सोचा पहले मैं खाने की तैयारी कर लेती हूँ, उसके बाद इनका टास्क शुरू होगा तय करने वाला। तो मैंने अभी इनको यहाँ रख दिया है। अभी हम पाव भाजी बनाने की सोच रही हूँ मैं। मैंने आपको दिखाया था ना, मैं कल सामान लेके आई थी, तो मैंने सोचा कि मैं पाव भाजी बना लेती हूँ। मैंने काटा पीटी शुरू कर दिया, तो मैंने कहा व्लॉग स्टार्ट कर देती हूँ पहले, तो धीरे धीरे आप लोगों को भी दिखाती रहूँगी मेरा रूटीन क्या है, मेरा क्या चल रहा है। मैंने कल पूछा था आपसे, एक मिनट बैठ जाती हूँ, बहुत ज़्यादा थक गई। तो मैंने कल पूछा था आपसे कि आप लोग क्या देखना चाहते हैं व्लॉग्स में। कल परसों पता नहीं कि एक दो व्लॉग में पहले पूछा था कि आप लोग क्या देखना चाहते हैं मेरे व्लॉग्स में, रेसिपी या फिर मेरा रूटीन। तो कई लोगों का कमेंट आया कि वो मेरा रूटीन और मेरे बेबी का रूटीन देखना चाहते हैं। बहुत अच्छा लगा सुन के। इनकी मस्ती थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है मेरे व्लॉग्स में, तो आप वो भी बताना वो आपको अच्छी लगती है कि नहीं, अजय और रीमा की, वो भी ज़रूर बताना कि वो आपको अच्छी लगती है कि नहीं। बाकी मज़ा तो आता है, एंटरटेनिंग तो लगता ही है, वो मुझे देख के लगता है तो आपको भी लगता ही होगा। बाकी मैं अपना रूटीन ज़रूर शेयर करूँगी। तो आज मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द था तो मैं सो गई दिन में, उसके बाद मेरे को अभी आराम लग रहा है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि रात को मैं दो बजे सोई थी और सुबह आठ बजे उठ गई थी, मतलब छः घंटे की नींद ली मैंने। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि छः घंटे की नींद शायद कम पड़ गई थी, इस वजह से मेरे सर में दर्द हो रहा था। तो अभी इसका काम ख़त्म हो गया है, रीमा ने बर्तन वगैरह धो दिए हैं, काम वगैरह कर दिया जो भी इसको करना होता है।
थक गया है बहुत बुरा।
<laughs> तो ये थक गई है, तो आज हम इसको खिलाएंगे पाव भाजी।
यस,
अरे मेरा वाइट रिफ्लेक्ट हो रहा था, कितना फेस गोरा और तेरा काला लग रहा है। ये ग्रे है ना इसलिए, <laughs> मतलब मेरा ही रिफ्लेक्ट कर रहा है शायद।
वरना वरना गोरी तो मैं भी होगा है, ऐसी बात नहीं है।
<laughs> तो वही पाव भाजी का सामान वगैरह कट कर लिया है हमने। तो अभी चलते हैं पाव भाजी बनाने, क्योंकि अजय भी थोड़ी देर में आ जाएंगे, थोड़ी मतलब थोड़ा तो टाइम लगेगा ही, अभी टाइम नहीं हुआ है उनका। आज हमने व्लॉग फाइनली जल्दी स्टार्ट कर दिया है। और आज हाँ मैं Thyroid का टेस्ट भी करा के आई थी सुबह सुबह, ये तो सो रही थी, तो मैं आज Thyroid का टेस्ट करा के आ गई हूँ, क्योंकि मेरे को कल या परसों में डॉक्टर के पास जाना है डॉक्टर विजिट के लिए। तो मैं Thyroid का टेस्ट करा के आई, फिर अभी देखते हैं आज शाम को या फिर कल सुबह तक मेरी रिपोर्ट्स आ जाएंगी, तो मैं आपको अपडेट करूंगी मेरा Thyroid लेवल कितना हुआ। खाली टी एस एच कराने को बोला था इस बार डॉक्टर ने, पूरा नहीं बोला था, तो मैं खाली टी एस एच करा के आई हूँ। पास में ही शॉप थी तो मैं फटाफट जाके फटाफट आ गई थी।
और जैसे बच्चे को भी ज्यादा आराम चाहिए तो बेटा तो आराम ले, बाहर आके आतंक मचाना।
<laughs> अभी आराम चाहिए।
<laughs>
गाइस पाव भाजी के लिए सामान रेडी है, तो मैंने ये प्याज कट कर दिए हैं, इसको चॉप कर लेंगे। और ये मैंने थोड़ी सी गाजर, थोड़ा सा ये बीटरूट, मटर ले लिया है, आलू ले लिए हैं, ये टमाटर और मिर्ची ले लिए हैं, ये शिमला मिर्च है थोड़ी सी, एक ही शिमला मिर्च है, इसको भी हम प्याज को चॉप करने के बाद चॉप कर लेंगे। ले लिया है हमने, मतलब सब कटर पटर कर दिया है, थोड़ा बहुत रह रहा है वो भी कर दूंगी धीरे धीरे। और ये बताना ये चॉपर किस किस के पास है, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ है। पहले मेरे पास इसका छोटा वाला था, लेकिन अब मैंने बड़ा वाला मंगा लिया। उसकी एक अलग स्टोरी है कि वो कैसे टूटा, मैं ज़रूर बताऊंगी आपको। तो <laughs> इसमें पता है ये इतना ज़्यादा हेल्पफुल है ना कि थोड़े से भी अगर प्याज करने हो ना तो फटाफट हो जाता है, ऐसे खींचो फटाफट और दो मिनट में हो जाते हैं चॉप। तो मैंने सोचा है कि मैं ये शिमला मिर्च भी इसी में करके करूँगी आज।
पर जब तक ये नहीं आया था तब तक दीदी को जैसे दो तीन घंटे लग रहा है खाना बनाने में, अब चार घंटे लगते हैं, इससे तो कम होना चाहिए था ना टाइम।
<laughs> ये मजाक कर रही है। पता है क्या होता है ना कि आंसू बहुत ज़्यादा आने लग जाते हैं, क्योंकि रेड प्याज होता है तो इनमें आंसू बहुत ज़्यादा आते हैं, तो इसमें थोड़ा सा बस छीलने छीलने वाले तक ही आंसू आते हैं, उसके बाद सेफली तुम कर सकते हो।
हाँ।
आज मैंने शायद पानी थोड़ा ज़्यादा पी लिया, इसलिए पेट बहुत ज़्यादा फूला फूला सा फील हो रहा है। ये देखो, मतलब ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा बाहर को आ गया, मतलब बाहर तो आ ही रहा है नेचुरली बेबी की वजह से, लेकिन थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि यहाँ से मतलब इस साइड से भी थोड़ा सा हैवी हैवी फील दे रहा है पानी की वजह से। और पानी पीना बहुत ज़रूरी है। मैं आप लोगों को भी बोलना चाहूँगी जो जो भी प्रेग्नेंट है मेरे साथ, मतलब बहुत लोग हैं ऐसे, बहुत लेडीज़ हैं जो मैसेज करती हैं कि हम भी प्रेग्नेंट हैं, हमारा चौबीस वीक चल रहा है, इक्कीस वीक चल रहा है। तो प्लीज़ आप भी पूरा मतलब इतना पानी पियो कि बच्चे के लिए भी ठीक रहे और आपके लिए भी ठीक रहे, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो क्या होता है ना, अगर हम पानी ज़्यादा पीते हैं तो स्किन जो है डिहाइड्रेट नहीं होती है, हाइड्रेट रहती है, तो स्ट्रेच मार्क्स भी कम होते हैं। और स्ट्रेच मार्क्स के लिए भी अगर आपको कुछ जानना हो तो प्लीज़ पूछना, मेरे को उसके लिए भी एक ट्रिक पता है कि मेरे को तो अभी तक मेरा सेवन पॉइंट फाइव कंप्लीट हो गया है, लेकिन फिर भी मेरे को अभी तक एक भी स्ट्रेच मार्क नहीं हुआ। जो है वो पहले के हैं, क्योंकि मैं पहले बहुत ज़्यादा पतली थी, इसके जैसी थी, ऑलमोस्ट इसके जैसी थी, इतनी पतली थी। तो मेरे को Thyroid होने के बाद मैं इतनी ज़्यादा मोटी हूँ, पहले इतना पता भी नहीं था, इतनी नॉलेज भी नहीं थी कि कैसे प्रिवेंट करते हैं या स्ट्रेच होती है तो स्ट्रेच मार्क्स हो जाते हैं, पहले कुछ भी नहीं पता था, बच्चे ही तो थे। क्योंकि मेरे को दस साल पहले सोचो Thyroid हो गया था, तो मैं फूलती गई फूलती गई फूलती गई। तो आज तो हमें पता है कि कैसे करना है, क्या करना है। तो आप लोग स्ट्रेच मार्क्स का भी ध्यान रखें ताकि आप लोगों को भी आगे जाके स्ट्रेच मार्क्स ना हो, क्योंकि उनको मतलब पहले तो हम क्योर कर सकते हैं, उसको बच होने से बचा सकते हैं, लेकिन बाद में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है उनको। अगर स्ट्रेच मार्क्स हो गए तो उनको ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाता है, इस वजह से तो पानी बहुत ज़्यादा पिए, पहली टिप तो यही है। बाकी और कुछ पूछोगे तो मैं ज़रूर बता दूंगी।
वैसे ठीक नहीं है यार, सर में दर्द तो है ही।
फिर से यार इनको कोई सॉल्यूशन दो यार, रोज सर में दर्द।
हाँ
मेरा तो चलो आज ही हुआ था <laughs> लेकिन इनका तो रोज ही रहता है। ऐसा कैसा माइग्रेन होता है यार कि रोज सर में दर्द।
रोज ही हो रहा है, रोज ही।
कोई सॉल्यूशन दो यार, किसी के पास हो तो, कि माइग्रेन के लिए क्या करना चाहिए। मतलब दवाइयाँ मत बताना क्योंकि हम दवाइयों में प्रेफर नहीं करते हैं।
अरे भाई हाँ, मतलब एलोपैथ मत बताओ।
हाँ, एलोपैथ के अलावा क्या होता है? होम्योपैथ का, होम्योपैथिक आप ले ही रहे हो,
अभी पूरी प्रॉपर चल कर रही है, अभी चलेगी।
वो पेट की वजह से।
अभी अल्ट्रासाउंड होएगा कल या परसों में, फिर उसके बाद हमें
हम्म, माइग्रेन के लिए अल्ट्रासाउंड फिर?
वो जो लिवर वाली प्रॉब्लम है
अच्छा अच्छा अच्छा,
उसके लिए अल्ट्रासाउंड होगा, फिर उसके बाद होम्योपैथिक मेडिसिन शुरू करेंगे।
सर दर्द के लिए या पेट के लिए?
I don't know, तो भाभी जाना है।
वो डॉक्टर ही बताएंगी।
हाँ
तो अभी आ गए हैं, इनको लगी है बहुत तेज भूख, बोल रहे हैं कुछ दे दे जल्दी से। <laughs> दो तीन दिन से दलिया ही दलिया खा रहे हैं, तो आज इनका मन कर रहा है कि कुछ नमकीन खाने का दे, तो बोल रहे हैं पैटीज ला के दे मुझे। <laughs>
मैंने ये नहीं बोला ला के दे, मैंने ये पूछा था कि भाई क्या मिल सकता है, तो इसने बोला कि पैटीज मिल सकती है, तो मैंने कहा मंगा दे।
तो तो अभी मैं खाने की तैयारी कर रही हूँ ना, मैंने कहा चलो फिर ठीक है एक पैटीज खा लो जब तक काम चलाओ, क्योंकि आजकल चाय वगैरह भी बंद कर दिया है पेट में दिक्कत की वजह से ना, इस वजह से।
जिंदगी बर्बाद हो गया।
<laughs> तो यहाँ हमारी पाव भाजी रेडी हो चुकी है, टेस्ट करके बताओगे उसके बाद ही जाऊंगी। <laughs>
अभी बटर पिघलने में भी तो टाइम लगेगा।
ज़्यादा नहीं लगेगा, गर्म है, ध्यान से खाना, मुँह चला लेते हो हमेशा।
Let me try,
इन गाइस के मुंह में भी पानी ला देते हैं।
कोई दिक्कत नहीं।
Light नहीं आ रही, कैसी है? बाहर जैसी नहीं है पर मेरे को पता है क्योंकि वो मिर्च डालते हैं ना लाल वाली।
मेरे को बाहर जैसे चाहिए भी नहीं,
<laughs>
बाहर जैसे चाहिए होती तो मैं बाहर खा लेता। <clears throat>
क्या हुआ?
अब बात मत कर, अब तो जा।
<laughs> अच्छी है सही में,
बहुत बढ़िया है, अति उत्तम,
मक्खन ज़रूर डाला मैंने।
मजा आ गया।
<laughs> अब मैं भी टेस्ट करूँगी। <laughs>
ऐसे रिश्वत सी ले लेती है
एक एक गुप्पा टेस्ट करना तो बनता है। और इतना बड़ा देखो देखो गाइस, मैं कैसे मैं कैसे इसको अपने मुंह में भरूं।
तो कट कर लेना भाई। अरे <laughs> तो कट कर लेना,
हम्म अच्छा है, सच में अच्छा है।
है ना, मजेदार है,
मैंने ये सेकंड टाइम बनाई है, पिछली बार भी ठीक थी, मतलब वो उसमें मैंने बीटरूट ज़्यादा डाल दिया था इस वजह से थोड़ी सी ज़्यादा रेड कलर की बन गई थी, पर आज अच्छी लग रही है, मक्खन डाल के बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है।
बहुत बढ़िया। गेट बंद कर दे, ठंडी हो जाएगी।
गाइस अभी हम वॉक के लिए आए हैं और इसको हम पाव भाजी देने, मतलब भाजी देने आए थे, पाव खुद खरीद लियो। <laughs> तो मैंने आज ये, मेरे कान बहुत ज़्यादा ठंडे ठंडे हो जाते हैं इस वजह से मैंने ये लगा लिया है। अभी हम वॉक करते करते आ रहे थे तो मैंने एक चीज़ नोटिस की, मैंने सोचा इंस्टेंट अपडेट देते हैं कि मैं कि मैं चल रही थी ऐसे ऐसे, तो मेरे को ऐसा फील हुआ कि मैं यूँ क्यों चल रही हूँ। <laughs> तो मैं थोड़ी देर ऐसे हो गई, तो मैं थोड़ी देर ऐसे हो गई, तो अजय बोले पेंगुइन लग रही है, सीधी हो जा। <laughs> मतलब बैक पे बहुत स्ट्रेन पड़ रहा था क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था ऐसे चल रही हूँ। दिखाओ पूरा पूरा दिखाओ। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं थोड़ा सा ऐसे होके चल रही हूँ और मतलब यहाँ से हैवी हैवी फील हो रहा है ना क्योंकि पानी ज़्यादा पी लिया है और कमर में दर्द होने लग गया था, तो मैं थोड़ा सा ऐसे हो गई थी। आप लोग भी ऐसे हो जाना थोड़ा सा। <laughs> तो गाइज़ अभी हम आ चुके हैं घर वॉक करने के बाद। बहुत ही अनईजी सा फील हो रहा है पेट में। अभी मैं वॉशरूम भी जाके आ गई हूँ, फिर भी बहुत अजीब सा फील हो रहा है, सांस फूल रही है बहुत ज़्यादा, चल के फूल जाती है शायद, और ऊपर चढ़ने में ना दो मंजिल ऊपर चढ़ना पड़ता है तो इस वजह से और ज़्यादा लगता है ऐसा कि सांस फूल रही है। तो अभी मेरा मन कर रहा है मैं लेट जाती हूँ चेंज करके थोड़ा, बहुत अजीब सा फील हो रहा है। और आपका सर दर्द ठीक है? इनके सर दर्द में आराम है, इन्होंने पाव भाजी खा ली है, रीमा थोड़ी देर में खाएगी, इतने में मैं थोड़ा सा आराम कर लेती। तो गाइज मैंने ऐसा सुना है लोगों के व्लॉग्स देख देख के कि जिसका ये दिखाओ, जिसका ये पेट ऐसे गोल गोल होता है, यहाँ से भी मतलब निकलता है ऐसे करके, तो उनको लड़की होती है, और जिसका आगे की साइड निकलता है उसको लड़का होता है। तो आप प्लीज़ मुझे बताना कि मेरा कैसा है देख के, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा, मेरी फर्स्ट प्रेगनेंसी है, मतलब जानने का इच्छा होती है ना कि हाँ बॉय होगा या गर्ल होगी, तो वही मेरे को है, ताकि हम नाम भी डिसाइड कर सके उस टाइप से। तो अभी मेरा पेट देख लो, और किसी को है नॉलेज तो देख के बताना कि मेरा कैसा पेट है, गोल वाला है या आगे वाला है। और ये मिथ भी हो सकता है, मुझे पक्का नहीं पता कि ऐसा ही होता है। वैसे बाकी पता तो किसी को भी नहीं होता कि लड़का होगा या लड़की, पेट देख के वो भी बाद में याद आती है ये बातें बच्चा होने के बाद कि हाँ उसने झूठ बोला था, उसने सही बोला था, तो हम भी गैस लगा सकते हैं कि हाँ ये होगा या वो होगा। और आप लोगों को अगर कुछ इस बारे में नॉलेज है तो बताना जरूर। तो गाइस इस वीडियो को कर देते हैं यहीं पे एंड। बहुत बड़ी वीडियो हो चुकी है, एडिट भी हो गई है, थोड़ा सा एंड शूट करना रह गया था, तो मैंने सोचा एंड वगैरह करके एडिट पूरी करके प्रॉपर उसके बाद मैं लेट जाती हूँ सोने के लिए। अभी बहुत ज़्यादा थक भी गई हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं ज़्यादा काम करती हूँ, लेकिन प्रेगनेंसी फेज़ ऐसा ही रहता है कि थकावट बहुत जल्दी हो जाती है और बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो अभी चेंज करेंगे कपड़े वगैरह और उसके बाद आराम करेंगे। बहुत थकावट हो गई है, सांस बहुत ज़्यादा फूल रही है, खाना वगैरह सब हो चुका है। तो अब करते हैं इस वीडियो को एंड
Thank you.
And करते हैं इस वीडियो को।
करो फिर करो।
<laughs> तो चलो करते हैं इस वीडियो को एंड। अब सोएंगे एडिट करने के बाद, बहुत थक गए हैं। ठीक है, बाय। लाइक नहीं करते यार, डांटो डांटो इनको।
ये तो है, ये तो है।
<laughs> तो यार लाइक कर देना वीडियो को, सब्सक्राइब कर देना।
दो काम में से एक काम करो, या तो लाइक करो या तो ये बताओ कि कब लाइक करोगे, है कि नहीं भाई?
हम्म <laughs> या फिर ये भी बता दो कोई कमी लग रही है क्या?
हाँ वही तो बात हो गई।
हाँ मतलब कोई कमी लग रही हो तो बता दिया करो, ताकि हमें पता चले कि कोई मतलब कुछ चीज़ें छूट रही हैं इस वजह से लाइक नहीं हो पा रहा या फिर शेयर सब्सक्राइब नहीं हो पा रहा, तो बता देना अगर नहीं करना चाहते तो। <laughs> और फिर
और कई लोग ऐसे तो नहीं है कि जो दो बार लाइक कर रहे हो।
हाँ डिसलाइक हो जा रहा हो उसकी वजह से।
है? <laughs> मैंने मजाक चालू किया, तूने तो हद ही पार कर दी। <laughs>
<laughs> नहीं नहीं, कुछ लोग तो बहुत प्यारे हैं यार, बहुत अच्छे हैं। जो मेरे जो मेरे अच्छे वाले व्यूअर्स बन गए हैं ना, वो बहुत अच्छे हैं, वीडियो डलते ही देख लेते हैं और लाइक भी कर देते हैं, तो उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। <laughs> बहुत सच में धन्यवाद। और आगे शेयर भी करो मेरी वीडियोस। तो अभी इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much for watching, bye.